Examples of reproductive function in mammals. First the contents, reproductive function of monotremes, reproductive function of marsupial mammals and reproductive function of placental mammals. First the monotremes. Students, अगर हम मोनोट्रीम्स की बात करते हैं, मोनोट्रीम्स हमारे पास ऐसे मैमल्स हैं जिनके अंदर हम जो है एग लेइंग जो है ट्रेट पाया जाता है, यानी ये एग लेइंग मैमल्स हैं। मोनोट्रीम की डेफिनेशन भी हम ये करते हैं, these are the egg laying mammals. अच्छा, मोनोट्रीम्स को फिर हम मैमल्स क्यों कहते हैं? मैमल्स की जो करेक्टरिस्टिक्स है वो है उसकी मैमरी ग्लैंड का मौजूद होना, यानी इसमें मैमरी ग्लैंड अगर मौजूद है किसी में तो उस वजह से क्या है, वो मैमल्स हैं। तो मोनोट्रीम्स एक प्रिमिटिव ग्रुप है मैमल्स का बेसिकली, जिसके अंदर रेप्टाइल और बर्ड का करेक्टर मौजूद है। वो कौन सा? वो है क्लोएका की मौजूदगी। क्लोएका कहते हैं कि अगर डाइजेस्टिव और रिप्रोडक्टिव ओपनिंग इकट्ठी है तो फिर हम उसको कहते हैं this a cloaca. Birds के अंदर और रेप्टाइल्स के अंदर एक ही ओपनिंग है जो डाइजेस्टिव ओपनिंग भी है और रिप्रोडक्टिव ओपनिंग का काम वही करती है। तो जबकि मैमल्स, बाकी जो मैमल्स हैं उसमें बाकायदा उसमें डाइजेस्टिव ट्रैक के लिए एनस अलग होता है, जबकि रिप्रोडक्टिव ओपनिंग जो है वो सेपरेट होती है। तो सिर्फ मोनोट्रीम्स के अंदर क्या है कि वो जो ट्रेट क्लोएका का ट्रेट पाया जाता है, ये कॉमन अक्सर पूछा भी जाता है कि अच्छा जी कौन से मैमल है जिनके अंदर क्लोएका पाया जाता है या कौन से मैमल है जिसके अंदर रेप्टाइल का करेक्टर पाया जाता है, they are the monotremes. Monotreme group के अंदर हमारे पास दो मैमल्स हैं, डक बिल प्लेटिपस जो कि एक्वेटिक लाइफ गुजारता है और इसके साथ दूसरा है स्पाइनी एंटीटर, टेरिस्ट्रियल लाइफ गुजारता है। अब दोनों ही क्या करते हैं, दे ले देयर एग्स, दोनों एग्स ले करते हैं। स्पाइनी एंटीटर अपने एग्स को इंक्यूबेट भी करता है, जबकि डक बिल प्लेटिपस जहाँ उसका नेस्ट है वाटर वगैरह के पास जहाँ वो रहता है, वो क्या करता है, वहाँ अपने एग्स को ले करेगा। ये डायग्राम में आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक्वेटिक एनिमल जो है this is duck bill platypus, जबकि दूसरी तरफ हमें जो वो स्पाइनी एंट ईटर जो है वो नज़र आ रहा है। ये दोनों हमारे पास जो है एग लेइंग मैमल्स हैं। मैमल्स का दूसरा ग्रुप जो है that is the marsupial mammals. Marsupial mammals marsupium से निकला है, यानी इनके अंदर बाकायदा एक पाउच है। कैंगरू की जैसा आपने देखा हुआ है कि कैंगरू के क्या होता है कि इसकी बैली में एक पाउच है जिसमें उसका यंग वन जो है वो बैठा रहता है। तो इस पाउच या इस उसको कहते हैं मार्सुपियम। इस मार्सुपियम की वजह से हम इन एनिमल्स को क्या कहते हैं, they are marsupial mammals हैं ये। अच्छा, कोआला और कैंगरू देश की ज़्यादा काम है, वॉलबी इसके अलावा इसकी एग्जांपल है। तो ज़्यादातर जो मार्सुपियल मैमल्स हैं वो आपको पता ही है कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के अंदर जो है वो ज़्यादा पाए जाते हैं। अच्छा, मार्सुपियल मैमल्स की अगर हम बात करते हैं कि इसकी जो डेवलपमेंट या रिप्रोडक्शन के रेफरेंस से जो उसकी ट्रेट्स हैं या करेक्टर्स हैं, रिप्रोडक्टिव फंक्शन है, वो ये है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, डेवलपमेंट भी इंटरनल है। एग लेइंग में डेवलपमेंट एक्सटर्नल है, तो जबकि यहाँ डेवलपमेंट क्या होगी, इंटरनल डेवलपमेंट है। लेकिन डेवलपमेंट का टाइम पीरियड बड़ा शॉर्ट है।
उसकी वजह यह है कि इनका जो यूट्रस होता है वो उसके अंदर कैपेसिटी इतनी नहीं है कि ज़्यादा देर तक अपने यंग वन को वहाँ प्रोटेक्ट कर सके। तो जो मदर का यूट्रस है वो थोड़े टाइम के लिए यंग वन को सपोर्ट कर सकता है। इस वजह से उसका जो यंग जितनी देर तक बच्चा अपनी माँ के पेट में रहता है, यूट्रस में रहता है, हम कहते हैं उसका गेस्टेशन पीरियड है। तो जो मार्सुपियल मैमल्स हैं उनका गेस्टेशन पीरियड आमतौर पर शॉर्ट है, कम टाइम के लिए, आठ से यानी एट डेज से लेकर फोर्टी डेज तक चलता है, इसमें आठ से चालीस दिन तक चलता है इसमें। तो शॉर्ट टाइम के लिए जो मार, उसके बाद कह सकते हैं कि इमेच्योर या वेरी वीक जो यंग वन है उसकी बर्थ हो जाती है। वो वीक जो यंग वन होगा वो क्या करे, क्रॉल करके मार्सुपियम के अंदर आ जाता है और मार्सुपियम के अंदर बैठे हुए वो क्या करेगा, अपनी मदर से जब वो उसके मेमोरी ग्लैंड से फीड हासिल करता रहेगा, मिल्क हासिल करता रहेगा और वो फिर लॉन्ग टाइम तक वो क्या करेगा, मिल्क हासिल करेगा। जैसे सिक्सटी टू वन ट्वेंटी डेज़ तक जो होता है वो अपने मदर से जो मिल्क हासिल करता रहेगा और वह जब उसकी प्रॉपर वो ग्रो कर जाएगा फिर वो मार्सुपियम से निकल कर अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ स्टार्ट कर देगा। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हैं कोआला जो कि एक मार्सुपियल मैमल की एग्जाम्पल है कि इसके अंदर बाकायदा मार्सुपियम है जहाँ इसकी यंग वन जो उसकी केयर होती है। थर्ड जो ग्रुप मैमल्स का that is the placental mammal. ये सबसे सक्सेसफुल ग्रुप है और सबसे डोमिनेंट ग्रुप भी यही है। Most of the mammals they are placental mammals. अच्छा, प्लेसेंटल इसलिए कहते हैं कि जब इसकी डेवलपमेंट होती है अपने मदर के यूट्रस के अंदर, हम जो मेरी मदर के जो पेट में जो प्लेस जहाँ यंग वन की डेवलपमेंट होती है वो है यूट्रस। तो मदर के यूट्रस में जब यंग वन डेवलप करता है तो आमतौर पर यंग वन अपनी मदर से न्यूट्रिशन लेता है एक स्पेसिफिक जो है वो स्ट्रक्चर के थ्रू, जिसको हम प्लेसेंटा कहते हैं। तो इन एनिमल्स के प्लेसेंटल मैमल्स जो हैं इसमें जब यंग वन अपनी मदर के यूट्रस में होगा तो प्लेसेंटा के थ्रू मदर से फूड ले रहा होगा। इस वजह से इसी बेस के ऊपर हम क्या कहते हैं इसको जो है वो एक दे आर प्लेसेंटल मैमल्स। ये मदर से फूड लेते हैं, नाइट्रोजन वेस्ट मदर के ब्लड में जाएंगे, वहाँ से जो है वो एक्सक्रीट आउट जो है वो किए जाएंगे। तो प्लेसेंटल मैमल में भी डेवलपमेंट इंटरनल है, फर्टिलाइजेशन तो ऑलरेडी इंटरनल है ही है सबके अंदर, ठीक है। और यंग वंस जो हैं जब वो बर्थ हो जाती है, अब प्लेसेंटल मैमल्स में जो गेस्टेशन पीरियड है वो थोड़ा लंबा होगा, ठीक। और उसके बाद क्या होगा, उसकी जब वो बर्थ होगी तो मेमोरी ग्लैंड से मदर क्या करेगी, अपने यंग वन को फीड करेगी। यहाँ प्लेसेंटल मैमल्स की तो बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, जितने भी हमारे पास मैमल्स हैं, हर्बीवोर्स जैसे डियर्स है, लाइन, इसके अलावा लायंस हैं, या फिर मंकीज़ हैं, एप्स हैं, इवन ह्यूमन खुद क्या है प्लेसेंटल मैमल है। यह डायग्राम में आपके पास एक बेबून है जो कि एक प्लेसेंटल मैमल्स की एग्जांपल है।